Hello fox, तो क्या हाल चाल आपके। तो आज हम एक्सप्लेन करेंगे undisputed Part थ्री को, जो कि पार्ट टू का सीक्वल है। अगर आप इसके बाकी पार्ट्स भी देखना चाहते हैं तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो इस मूवी में हम जानेंगे कि कैसे टांग टूटने के बाद बॉयका आगे सर्वाइव करता है। तो चलते हैं मूवी की स्टोरी की तरफ, और इसी के साथ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। कहानी की शुरुआत वही रशियन जेल से होती है जहां हम बॉयका को पोचा लगाते हुए देखते हैं, क्योंकि टांग टूटने के बाद उसका फाइटिंग करियर बिल्कुल खत्म हो चुका है। और दूसरी तरफ हम साइकोव को एक फाइटर के साथ लड़ते हुए देखते हैं, जहां गागा और वार्डन उनकी फाइट को एंजॉय कर रहे होते हैं, लेकिन इस फाइट को साइकोव जीत लेता है। इसके बाद वो यहाँ से जाते हुए साइकोव के बारे में डिस्कस कर रहे होते हैं, जहां गागा बॉयका को इस हाल में देखता है। इसके बाद गागा आकर बॉयका को मिलता है, जो कि बॉयका को कहता है कि मैंने तुम्हारी वजह से बहुत पैसे कमाए, इसलिए मैं तुम्हें लाइब्रेरी में काम करने के लिए भेजना चाहता हूं। लेकिन बॉयका उसे कहता है कि मुझे तुम्हारी कोई हेल्प नहीं चाहिए, अगर तुम मेरी हेल्प करना चाहते हो तो मुझे फिर से फाइट करने दो। लेकिन गागा उसे कहता है कि मैं तुम्हें मरने के लिए नहीं छोड़ सकता। इसके बाद हम साइकोव को एक और फाइट करते हुए देखते हैं, जिसे गागा और वार्डन एंजॉय करते हैं, और यहीं पर दूर से बॉयका उन्हें घूर रहा होता है। इसके बाद बॉयका अपनी टांग को ठीक करने के लिए काफी मेहनत करता है, जिसके चलते वो काफी हद तक ठीक हो जाता है। दूसरी तरफ रिंग में कमेंट्री गाय अनाउंस करता है कि ये मैच में जीता हुआ फाइटर पी एस सी में हिस्सा लेगा, यानी वर्ल्ड के सभी प्रिजनर फाइटर पी एस सी में हिस्सा लेंगे, जिसके चलते जो भी जीतेगा उसके सभी क्रिमिनल रिकॉर्ड को क्लियर कर दिया जाएगा और उसे जेल से आज़ादी मिल जाएगी। फिर बॉयका अपने पुराने अवतार में आने के लिए रेडी होने लगता है और इधर रिंग में साइकोव अपने ओपोनेंट को हरा देता है। और उसी टाइम यहाँ पर बॉयका आकर साइकोव को चैलेंज करता है, लेकिन ऑफिसर उसे पकड़ लेते हैं। यहाँ बॉयका की जिद के चलते गागा उसे परमिशन दे देता है साइकोव से लड़ने के लिए, लेकिन यहाँ पर बॉयका साइकोव को बड़ी आसानी से हरा देता है। इसके बाद बॉयका को हम उसके सेल में देखते हैं, यहाँ अभी भी उसका घुटना अच्छे से ठीक नहीं हुआ है। इसके बाद बॉयका को रशियन जेल से ट्रांसफर कर रिपब्लिक ऑफ जॉर्जिया की जेल में शिफ्ट कर दिया जाता है। जॉर्जिया जेल में वार्डन यहाँ आकर सभी कैदियों को उनके नाम के साथ क्राइम बताने को कहता है और नंबर पर आता है लैमचाई, जो कि नॉर्थ कोरिया से है। नंबर टू क्रैक, जो कि क्रोएशिया से है। नंबर थ्री पेट्रोस, जो कि ग्रीस से है। नंबर फोर जीन, जो कि फ्रांस से है। Number five Boyka Russia. Number six Selva, जो कि ब्राजील से है। और नंबर सात टर्बो, जो कि यू एस ए से है। और यहाँ पर सारे फाइटर मर्डर क्राइम के चलते सजा काट रहे हैं। इसके बाद वार्डन यहाँ से जाने लगता है, लेकिन टर्बो को थोड़ा कीड़ा काटता है, जिसके चलते वो वार्डन को उंगली करता है, लेकिन फालतू में ही डंडे खा लेता है। इसके बाद सभी को उनके सेल में भेज दिया जाता है। दूसरी तरफ हम बेजो को सारे अमीर लोगों के साथ देखते हैं, जो कि सभी अपनी अपनी कंट्री से फाइटर लेकर आए थे। दूसरे दिन मॉर्निंग में वार्डन सभी को कहता है कि दिन में तुम्हें सिर्फ एक घंटा ट्रेनिंग के लिए मिलेगा, लेकिन उससे पहले तुम्हें जेल में काम करना होगा। और वो उन सबको पत्थर तोड़ने के लिए भेज देता है, जहां टर्बो और बॉयका में थोड़ी अनबन हो जाती है, जिसके बाद वार्डन यहां एक रॉल नाम के फाइटर को ड्रग्स देकर चला जाता है। ड्रग्स के बाद रिंग में ट्रेनिंग करते हुए रॉल बहुत से लोगों को तोड़ता है और इसके बाद फाइटर्स में पैसे लगने शुरू हो जाते हैं, जहां पहले मैच में पेट्रोस और सिल्वा एक दूसरे के खिलाफ लड़ते हैं, जहां सिल्वा अच्छी फाइट करता है और वो पेट्रोस को हराकर इस राउंड को जीत लेता है। इसके बाद सेकंड मैच में टर्बो और क्रैक की फाइट होती है, जहां पहले तो टर्बो अच्छी टक्कर देता है, लेकिन क्रैक थोड़ी देर में टर्बो पर भारी पड़ने लगता है, जो कि ज्यादा देर तक नहीं चल पाता और टर्बो क्रैक को नॉक कर इस फाइट को अपने नाम कर लेता है। इसके बाद थर्ड मैच में बॉयका और जीन की फाइट होती है, जहां बॉयका बहुत ही अमेजिंग फाइट करता है, जिसको यहाँ सब एंजॉय कर रहे होते हैं और लास्ट में बॉयका बड़ी आसानी से जीन को हराकर मैच जीत लेता है। इसके बाद फोर्थ राउंड में लैम चाय और रॉल के बीच फाइट होती है, जहां रॉल लैम चाय को मजाक में लेकर खेल रहा होता है, लेकिन थोड़ी ही देर में वो लैम चाय को अच्छे से उबालता है, जिसके चलते वो मैच जीत लेता है। अब यहां पर हम आपको बता दें कि रॉल बेजो का ही आदमी है और इसी के चलते उसको वार्डन द्वारा स्पेशल ट्रीटमेंट दिया जा रहा था। फिर हम हारे हुए फाइटर्स को देखते हैं, जिन्हें वैन में ऑफिसर ले जाते हैं और सुनसान कारखाने में ले जाकर मार देते हैं। इसके बाद हम टर्बो और बॉयका को देखते हैं, जहां टर्बो बॉयका को उंगली करता है, जिसके चलते उनमें फाइट हो जाती है, लेकिन यहां पर दोनों ही एक दूसरे को बराबर की टक्कर देते हैं, लेकिन थोड़ी ही देर बाद उन्हें ऑफिसर पकड़कर एक अलग सेल में डाल देते हैं। इसके बाद गागा और फर्नेटी अपने फाइटर्स को मिलने के लिए जाते हैं, जहां टर्बो और बॉयका उन्हें बताते हैं कि ये हमसे मजदूरी करवाते हैं, जिसके चलते दोनों गुस्से में जाकर बेजो और वार्डन को मिलते हैं। लेकिन बेजो उन्हें कहता है कि तुम इसकी चिंता मत करो, बस तुम अपने सारे पैसे रॉल पर लगाओ, क्योंकि ये फाइट हमारा फाइटर रॉल ही जीतेगा। लेकिन गागा उन्हें कहता है कि हमारे फाइटर का फिर क्या होगा, लेकिन वो उन्हें कहते हैं कि फाइटर को छोड़ो और जो पैसे तुम्हारे पास आने वाले हैं उनके बारे में सोचो, और ये डील को वो दोनों एक्सेप्ट कर लेते हैं। इसके बाद हम टर्बो और बॉयका को देखते हैं, जो कि धीरे धीरे एक दूसरे में घुलने मिलने लगे थे। यहाँ पर टर्बो और बॉयका के साथ ऑफिसर अलग तरह से बिहेव करते हैं और यहाँ पर वो डिसाइड करते हैं कि हम पत्थर तोड़ते तोड़ते ही प्रैक्टिस करेंगे, और वो अपने काम के दौरान ही प्रैक्टिस शुरू कर देते हैं। और इसी दौरान बॉयका का घुटना भी प्रॉब्लम देने लगता है। यहीं पर टर्बो उसे एक फ्लावर देता है कि इसे अपने घुटने पर लगा लेना, तुम ठीक हो जाओगे। इसके बाद उनमें थोड़ी बातें होती हैं, जहां टर्बो बॉयका को अपनी फैमिली के बारे में बताता है और इसके बाद फाइटिंग डे आ जाता है, जहां बॉयका और सिल्वा के बीच में फाइट होती है, जहां सिल्वा बॉयका को अच्छी टक्कर देता है, जिसके चलते उसके घुटने में प्रॉब्लम होने लगती है और वो सबकी नजर में आ जाता है। लेकिन इसके बावजूद भी बॉयका सिल्वा से फाइट करता है और एक लॉक के चलते सिल्वा गिव अप कर देता है। बॉयका ये मैच जीतने के बाद सिल्वा को रिस्पेक्ट देता है और सेमीफाइनल में पहुंच जाता है। इसके बाद सिल्वा को ऑफिसर द्वारा मार दिया जाता है और इधर बेजो वार्डन को कहता है कि बॉयका और टर्बो दोनों ही काफी पावरफुल हैं, यहाँ हम हार सकते हैं, जल्दी उनका कुछ करो। इसके बाद वार्डन टर्बो को बहुत पीटता है, जिसके चलते टर्बो बहुत ज्यादा जख्मी हो जाता है और इधर बॉयका को राव लाकर उंगली करता है और वो बॉयका और जॉर्ज की फाइट को लेकर उसे टॉन्ट मारता है।
फिर बॉयका जाकर टर्बो को देखता है। यहाँ पर टर्बो की हालत काफी खराब होती है। फिर उन्हें पत्थर तोड़ने के लिए ले जाया जाता है, जहां बॉयका टर्बो को यहां भागने को कहता है कि तुम जंगल से होते हुए यहां से भाग जाओ, लेकिन टर्बो नहीं मानता। बॉयका उसे कहता है कि तुम्हारी एक फैमिली है और कल वो तुम्हें रिंग में बुरे तरीके से मार देंगे, लेकिन टर्बो कहता है कि हारने के बाद मैं वापस यू एस ए चला जाऊंगा। यहाँ पानी पिलाता हुआ ओल्ड मैन उन्हें कहता है कि यहाँ सारे हारे हुए फाइटर्स को ये मार देते हैं और ये सुनकर टर्बो यहाँ से भागने के लिए मान जाता है। बॉयका यहाँ टर्बो की चेन को तोड़ने की कोशिश करता है, लेकिन ऑफिसर उन्हें देख लेते हैं और यहाँ पर ऑफिसर और उनमें फाइट होने लगती है। यहाँ बॉयका टर्बो को भगा देता है, जिसके बाद वार्डन और बेजो बॉयका से बात करते हैं कि तुमने ये गलत किया और फाइनल में तुम्हारी फाइट डायरेक्ट रोल से करवाई जाएगी। यहाँ पर बॉयका कहता है कि मुझे गागा से बात करनी है इस बारे में, और यहीं पर बॉयका गागा को देखता है जो कि उसे कहता है कि सॉरी, मैं तुमसे ज्यादा पैसों को प्यार करता हूँ, और बॉयका समझ जाता है कि गागा ने उसे धोखा दिया। इसके बाद हम रॉल और बॉयका की फाइट को देखते हैं, जहां दोनों एक दूसरे को बराबर की टक्कर देते हैं, लेकिन थोड़ी देर बाद रॉल बॉयका के घुटने पर अटैक करते हुए उसे बुरे तरीके से तोड़ने लगता है और आखिर में रॉल बॉयका को पीटकर रिंग से बाहर फेंक देता है। रिंग के बाहर रेफरी काउंटिंग करने लगता है और बॉयका अपने जेल के दिनों को याद करते हुए पास ही पड़े पोचे को घुटने पर लपेटकर रिंग में वापस आ जाता है, जहां वो रॉल को रिंग में वापस टक्कर देता है और पूरी जेल के कैदी बॉयका को चीयर्स करने लगते हैं। इसके बाद बॉयका रॉल को अच्छे से उबालता है और लास्ट में बॉयका रॉल की टांग को तोड़ते हुए मैच को जीत लेता है, जिसके चलते गागा बेजो पर गुस्सा करता है कि तुम्हारे कहने पर मैंने पांच मिलियन डॉलर रॉल पर लगाए। और इसके बाद फर्नेटी गुस्से में आकर वार्डन को मारने की कोशिश करता है और तभी पीछे से बेजो आ जाता है, लेकिन फर्नेटी बेजो को मार देता है और पीछे से वार्डन फर्नेटी को मार देता है। इसके बाद वार्डन आकर बॉयका को कहता है कि तुम पी एस सी तो जीत गए, लेकिन तुम आजाद नहीं हो सकते क्योंकि तुमने एक फाइटर को भागने में मदद की है। लेकिन बॉयका उसे कहता है कि मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता। वार्डन उसे कहता है कि बाहर वैन तुम्हारा वेट कर रही है और तुम्हें वापस रशियन जेल में भेजा जा रहा है। फिर सीन शिफ्ट होता है जहां हम वार्डन के साथ बॉयका को देखते हैं, जो कि बॉयका को शूट कर मारने वाला था, लेकिन यहीं पर टर्बो आकर उसे बचा लेता है। इसके बाद टर्बो बॉयका को गागा की कार में यहाँ से ले जाता है और यहीं पर हमें पता चलता है कि टर्बो को गागा द्वारा रेस्क्यू कर लिया गया था, क्योंकि कहीं ना कहीं गागा भी जानता था कि बॉयका ही जीतेगा, इसलिए वो अपने सारे पैसे बॉयका पर लगा देता है और बेजो के सामने थोड़ा ड्रामा करता है। फिर गागा बॉयका को पैसे देता है और यहीं पर टर्बो और बॉयका आखिरी अलविदा लेते हुए एक दूसरे को बाय कहते हैं। आखिर में बॉयका अपने पैसे और फ्रीडम को लेकर बहुत खुश हो जाता है और यहीं पर यह मूवी की कहानी एंड हो जाती है।